Good morning everyone, welcome back to the channel. So आज 29 मार्च के करंट अफेयर हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। शुरू करते हैं एक शॉर्ट न्यूज़ के साथ। तो शॉर्ट न्यूज़ ये है कि आपको पता ही है कि चीता जो हैं पहले नामीबिया से फिर साउथ अफ्रीका से भारत में लेकर आए गए थे, है ना। तो जो नामीबिया से चीता लेकर आए गए थे सितंबर 2022 में, उनमें से एक चीता फीमेल चीता है जिसका नाम था साशा। नाम भी इतना अच्छा है देखिए। और इन सभी को कूनो नेशनल पार्क में तो रखा ही गया था एमपी के। तो ये जो ये चीता जो थी एक साशा, इसकी डेथ हो गई है ड्यू टू किडनी इन्फेक्शन। जब लेकर आए थे तब ऐसा कुछ नहीं पता था कि इसको कुछ प्रॉब्लम है, बाद में पता चला कि इसको किडनी इन्फेक्शन है, तो उसी की वजह से डेथ हो गई है ये। और नामीबिया की बात हो रही है तो नामीबिया की कैपिटल है विंडहोक। क्वेश्चन है पहला हमारे पास, who is elected as new president of BRICS bank. BRICS bank या फिर इसे न्यू डेवलपमेंट बैंक भी कहते हैं। इसके नए प्रेसिडेंट के तौर पे अपॉइंट किया गया है डिल्मा रोसेफ को। ये फॉर्मर ब्राज़ीलियन प्रेसिडेंट भी रह चुकी हैं, इन्हें इलेक्ट किया गया है new president of the bank. ये रिप्लेस करेंगी मार्क्यूस ट्रोइसो को। एनडीबी जिसे ब्रिक्स बैंक के नाम से भी जानते हैं, एक मल्टीलेटरल फाइनेंशियल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसे सेटअप किया गया था ब्रिक्स कंट्रीज़ के द्वारा, including Brazil, Russia, India, China, South Africa. NDB इसकी स्थापना हुई थी 15 जुलाई 2014 को, ठीक है। हेडक्वार्टर है शंघाई में। और ब्रिक्स समिट 2023 की ये कहाँ पर हमें देखने को मिली, देखने को मिलेगी साउथ अफ्रीका में। यहाँ पर इंटरनेशनल अपॉइंटमेंट्स जो हैं उनको एक बार देखते हैं। तो अजय बांगा जो हैं वर्ल्ड बैंक के वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट बने हैं। फिर नील मोहन यूट्यूब के सीईओ हैं। एसी चरानिया नए chief technologist of NASA. Tim Mayopoulos ये सिलिकॉन वैली बैंक के सीईओ। फिर हम देखें पहले इंडियन अमेरिकन जज at New York New York court ये हैं अरुण सुब्रमण्यम। हमारे जो कैग हैं जीसी मुर्मू, इन्हें सेलेक्ट किया गया है as external auditor of International Labour Organization. Nepal Cricket Association ने अपॉइंट किया है former Indian cricketer Monty Desai को as head coach. Unilever appoints हिन हेंस क्यूमेशर को यूनिलीवर के द्वारा सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया है। जेसन मू अपॉइंट हुए हैं as CEO of Bank of Singapore. और Cindy Hug Cindy Hug named as CEO of 2023 Olympic organising committee. Next question है, Nikhat Zareen Lovlina Borgohain won which medal at women's boxing championship. तो इन दोनों ही प्लेयर्स ने, इन दोनों ही बॉक्सर्स ने गोल्ड मेडल जीता है वुमेन्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप में। निखत जरीन ने जीता है in 50 KG after defeating two time Asian champion Nguyen Thi Tam of Vietnam. और लोवलीना बोरगोहन बोरगोहन की बात करें तो इन्हें इन्होंने 75 KG middle weight category में ऑस्ट्रेलिया की कैटलिन पार्कर को हराकर ये गोल्ड जीता है। इससे पहले 2018 और 19 में लोवलीना बोरगोहेन ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। ठीक है, अभी ये इनका गोल्ड है। यहाँ पर कुछ प्लेयर्स दिए गए हैं जो न्यूज़ में रहे हैं पिछले कुछ दिनों। तो सर्जियो पेरिस पेरिस जो हैं, इन्होंने सऊदी अरबिया ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता है। पंकज आडवाणी स्नूकर हैं, एशियन बिलियर्ड्स टाइटल जो है इन्होंने जीता है। फिर उसके बाद देखें सात, सात्विक सैराज, रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, इन दोनों ने मेंस डबल्स टाइटल जीता है as at the Swiss Open Super Series 300 badminton tournament. फिर हम देखिए इंडियन वेट लिफ्टर्स हैं धनुष लोगनाथन और ज्योत्सना सबर, इन दोनों ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है in their respective categories at the IWF World Youth Championship in Albania. Rani Rampal hockey player हैं, इन्होंने अचीव किया है एक significant milestone as the first women in sport to have a stadium named after her. और रोहन बोपन्ना की बात करें तो ये बने हैं oldest tennis player to win ATP Masters 1000 title. Which university ranked among world's top universities? तो ये है हमारी आईआईटी गुवाहाटी। ठीक है, वर्ल्ड की टॉप यूनिवर्सिटी नहीं है ये, लेकिन वर्ल्ड की टॉप यूनिवर्सिटीज़ जो हैं उनमें से एक है। ठीक है, तो रैंक इसकी आप देख सकते हैं, कहाँ पर है, हम्म, ये है 222 है। ठीक है, तो वर्ल्ड की टॉप तो नहीं हो सकती है। तो 2023 का एडिशन आया है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग का 22 सब्जेक्ट, रिलीज्ड बाय क्यूएस, और इसने सभी यूनिवर्सिटीज़ में जो टॉप फोर्टी, फिफ्टी फोर एकेडमिक डिसिप्लिन्स पढ़ाए जाते हैं, स्टडी करवाई जाती है, उनके लिए एक ये लिस्ट जारी की है। India twelfth most represented territory है इन द वर्ल्ड, और in the broad subject area IIT Guwahati performed best in engineering and technology, और इसमें इसकी रैंक कितनी रही है, 222 रही है। Who developed device to detect milk adulteration? दूध में जो मिलावट होती है उसका पता लगाने के लिए एक डिवाइस को डिटेक्ट किया गया है, किसके द्वारा? आईआईटी मद्रास के द्वारा। ठीक है, आईआईटी मद्रास के रिसर्चर्स जो हैं उन्होंने डेवलप किया है three dimensional three D paper based portable device, जिससे दूध में जो एडल्ट्रेशन होती है उसको 30 सेकेंड के अंदर डिटेक्ट किया जा सकता है। और ये इतना आसान है कि इसको घर पर भी कर सकते हैं। ये मल्टीपल सब्सटेंसेस को डिटेक्ट कर सकता है used as adulterating agents including urea, detergents, soap, starch, hydrogen peroxide, sodium hydrogen carbonate और साल्ट। तो इस तरह के जो भी एडल्टरिंग एजेंट्स को यूज़ किया जाता है उनको डिटेक्ट किया जा सकता है इसके ज़रिए। यहाँ पर आईआईटी रिलेटेड करंट अफेयर हैं, तो आईआईटी कानपुर जो है इसने डेवलप किया है compressed air based mineral transport system, और ये जो प्रोजेक्ट है प्रेजेंट किया गया था at the global investors summit में 2023 में जो हुई है। इसरो ने साइन किया है MOU with IIT Madras to help create training module for their Indian human space flight programme. फिर हम नेक्स्ट देखें, researchers in IIT Madras have developed and deployed a system called Sindhuja one that is capable of generating electricity using energy from sea waves. तो आप को कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर ऐसा कुछ दे सकता है कि सिंधुजा वन का नाम दे दे और ऑप्शन में दे दे कि कोई सबमरीन है, तो इसलिए आपको याद रखना है। फिर है नेक्स्ट, आईआईटी मद्रास और ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज़ ने कोलैबोरेट किया है to launch the Australia India centre for energy to work on 2030 SDG, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनके लिए काम करने के लिए। First joint conference of army chiefs of India and Africa held in which city? तो ये पहली जॉइंट कॉन्फ्रेंस जो है इंडिया और अफ्रीका के आर्मी चीफ्स की, इसको पुणे में कंडक्ट किया गया। इसमें चीफ गेस्ट के तौर पे इसे डिफेंस मिनिस्टर हमारे जो राजनाथ सिंह हैं उनके द्वारा अटेंड किया गया। This was the first ever conference of army chiefs of these countries. Army chiefs of 10 countries along with 31 representatives of African nations are present in this conference. और इसमें एक डिफेंस एग्जीबिशन भी किया गया था। यहाँ पर डिफेंस रिलेटेड करंट अफेयर हैं, तो इंडिया का indigenous LCA Tejas lands in UAE to take part in its first ever foreign air exercise. Indian Navy Kilo class conventional submarine जिसका नाम है आईएनएस सिंधु केसरी, इसे जकार्ता इंडोनेशिया में पहली बार डॉक किया गया। इंडिया सेशल्स ने एक पैक्ट साइन किया है on information sharing in maritime security. फिर हम देखें bell in honour of late CDS Bipin Rawat जो हैं उनके ऑनर में बेल जो है इसको नेपाल के श्री मुक्तिनाथ टेम्पल में रखा गया है। और इंडियन नेवी का ट्रॉपेक्स 2023 मैरीटाइम एक्सरसाइज ये इंडियन ओशन में हुआ। और लास्ट देखिए हम एयर मार्शल एपी सिंह जो हैं ये हमारे नए वाइस चीफ हैं इंडियन एयरफोर्स के। The second G twenty infrastructure working group held in which place? तो इसका आंसर होगा Visakhapatnam. Second G twenty infrastructure working group meeting under G twenty Indian presidency, ये कहाँ पर? विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में हमें कल और आज 28 और 29 को देखने को मिली। Around 63 delegates from G twenty member countries and international organisations ये पार्टिसिपेट करेंगी मीटिंग में। और थीम इसकी ये इंपॉर्टेंट है, financing cities of tomorrow, inclusive, resilient and sustainable. Next यहाँ पर इंपॉर्टेंट समिट्स देख लेते हैं। इंटरनेशनल क्राफ्ट समिट जयपुर में हुई, G twenty science working group secretariat IISc Bengaluru में, global technology summit New Delhi, third global high level conference on anti microbial resistance ये मस्कट ओमान में, twenty fifth national conference on e governance Jammu Kashmir, no money for terror conference ये इंडिया ने होस्ट की, फोर्टीन्थ वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस ये हुई मुंबई में, second UN world geospatial international congress Hyderabad में, National conference on environment ministers Gujarat में। वाराणसी को नॉमिनेट किया गया है first SCO tourism and cultural capital और वर्ल्ड वाटर कांग्रेस और एग्जीबिशन ये डेनमार्क में देखने को मिला। Asia's largest four metre liquid mirror telescope unveiled in which state? तो इसका आंसर होगा गुजरात। और हमारे जो यूनियन मिनिस्टर हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने इसे इनॉग्रेट किया है एट देवस्थल इन उत्तराखंड। टेलीस्कोप जो है डिज़ाइन किया गया है और बनाया गया है by the advanced mechanical and optical systems corporation, ठीक है। और I L M T यानी कि international liquid mirror telescope employs a four metre diameter rotating mirror made up of a thin layer of liquid mercury to collect and focus light. तो ये चीज़ें आपको इससे रिलेटेड याद रखनी है। नेक्स्ट यहाँ पर उत्तराखंड से रिलेटेड चीज़ें हैं तो देखते हैं गवर्नर गुरमीत सिंह, सीएम है पुष्कर सिंह धामी। इसका उत्तराखंड का स्टेट के रूप में फॉर्मेशन हुआ था 9 नवंबर 2000 को। उत्तराखंड में ही पहला इलेक्ट्रिक पिलग्रिमेज कॉरिडोर हमें देखने को मिलेगा। Uttarakhand government make the state drug free by the year 2025। Uttarakhand का टेबलू जो है इसे रिपब्लिक डे पे जो रिपब्लिक डे परेड पे जो टेबलू देखने को मिला था उसे पहला प्राइज़ मिला है। इंडिया की पहली observatory to monitor space activity ये उत्तराखंड में on the occasion of national sports day Uttarakhand के सीएम ने लॉन्च किया है मुख्यमंत्री उद्योग खिलाड़ी उन्नयन योजना। और नेशनल पार्क्स कुछ उत्तराखंड में हैं जैसे Jim Corbett, Rajaji, valley of flower, Nanda Devi, Gangotri, Govind Pashu Vihar. अगला क्वेश्चन है MNREGA wage rates revised by up to how much percent for 2023-24। तो मनरेगा वेजेस जो हैं 2023-24 तक के लिए इनको रिवाइज किया गया है और बढ़ाया गया है अप टू 10%। अगर आपसे पूछा जाए हाईएस्ट मनरेगा वेजेस कहाँ हैं तो कौन से स्टेट में, वो है हरियाणा, तीन सौ सत्तावन रुपये, three fifty seven rupees per day. और लोएस्ट हमें देखने को मिलते हैं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में टू ट्वेंटी वन, दो सौ इक्कीस रुपया दिन की, पूरे दिन की मजदूरी का दो सौ इक्कीस रुपये, ठीक है। तो यहाँ से एक और आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही है कि हरियाणा में सबसे ज़्यादा है मनरेगा वेजेस, डेली वेजेस तीन सौ सत्तावन और मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में सबसे कम। और अभी जो टेन परसेंट बढ़ाया गया है ये एक अप्रैल 2023 से लागू हो जाएगा। मनरेगा की बात करें तो एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है जिसका एम है enhance the livelihood security of households in rural areas by providing at least hundred days of guaranteed wage employment. तो ऐसा भी क्वेश्चन आ जाता है कि मनरेगा के तहत कितने दिनों के लिए काम दिया जाता है, तो हंड्रेड डेज़ के लिए। और एक और चीज़ आपको याद रखनी है कि सिर्फ रूरल एरियाज़ के लिए ही है, ठीक है। फिर आते हैं नेक्स्ट पर, यहाँ पर मनरेगा के बारे में कुछ और चीज़ें दी गई हैं जैसे कि फुल फॉर्म सबसे पहले Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act.
One of the largest work guarantee programme है इन द वर्ल्ड, जिसे 2005 में लॉन्च किया गया था by ministry of rural development. इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है to guarantee 100 days of employment in every financial year to adult members of any household willing to do public work related unskilled manual work. इसमें यह भी बोला गया है कि एटलीस्ट 1/3 बेनिफिशरीज वुमेन होनी चाहिए, ठीक है। और मनरेगा के मनरेगा के तहत जो वेजेस दिए जाते हैं वो मिनिमम वेजेस एक्ट 1948 के तहत दिए जाते हैं। As of 22-23 there are fifty fifteen point four crore active workers under the MNREGA. Next question है, Innocent Vareed Thekkethala passed away, he was a famous, ये एक फेमस क्या थे तो एक्टर थे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर, आई एम सॉरी बी यहाँ पर करेक्ट है। Renowned Malayalam actor Innocent Vareed Thekkethala Thekkethala passed away at 75। इन्होंने फिल्म इंडस्ट्री 1972 में ज्वाइन की थी। फिर देखिए ये एक फॉर्मर लोकसभा एमपी भी रह चुके हैं। 2014 में लोकसभा इलेक्शंस इन्होंने जीते था as an independent candidate backed by the Left Democratic Front from Chalakudy, ठीक है। और हिंदी फिल्म्स में भी ये थोड़े एक्टिव हमें देखने को मिले, इन्होंने एक्टिंग की है वहाँ पर भी। और जैसे माला माल वीकली जो मूवी थी इसमें हमें ये देखने को मिले थे। यहाँ पर रिसेंट जितने भी लोगों की मृत्यु हुई है वो दिए गए हैं, तो हम इनको बहुत बार रिवाइज़ कर चुके हैं। तो अगर आपने नहीं किया, पहली बार देख रहे हैं वीडियो, तो आप इसको पॉज करके पढ़ सकते हैं, अदरवाइज़ आपको ये सारी चीज़ें याद ही होंगी, है ना। नेक्स्ट आते हैं, Humza Yousaf of which country elected leader of Scottish National Party. तो हमज़ा यूसुफ जो हैं ये पाकिस्तान के हैं, पाकिस्तान ओरिजिन ये पर्सन है जिनको इलेक्ट किया गया है leader of Scottish National Party, ठीक है। The youngest and first from a minority ethnicity. तो आप ये याद रखेंगे कि ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं। यहाँ पर न्यू पीएम और प्रेसिडेंट भी दिए हुए हैं, तो ये भी हम बहुत बार देख चुके हैं, तो आप इसको एक बार वापस से पॉज कीजिए और जल्दी से देख लीजिए। बाकी आगे अभी लास्ट में क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, the book Azad is the autobiography of which person. Options हैं गुलाम नबी आज़ाद, चंद्रशेखर आज़ाद, एपीजे अब्दुल कलाम या फिर अबुल कलाम आज़ाद। इसका करेक्ट आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ वीडियो का होता है अंत। Thank you so much for watching. जय हिंद।